हेलो एब्रिवान वेलकम टू टैरो वाल टैरो कार्ट की रहस मैं दुनिया फ्रेंड्स में थून राची जैमनी का निकाल रहे हूं रेस्ट ऑफ 2022 आपका कैसा रहेगा और लव और करियर बहुत का निकाल रहे हूं अब इसको देखके समझ के फिर आपको क्या मिलने वाला है 2022 में और फिर आप उस पर वक करें जरूर होगा आपका ठीक है चले देखते हैं क्या आया है कार्ड में और रेस्ट ऑफ 2022 की संपुर्ण जानकारी मैं दूंगी क्या है नहीं है कितना क्या आपका मिला है नहीं मिला है ऐसा लग रहे है अगर करियर के लिए आप चाहरे हो क्योंकि कहा जाए रहा है आपको नए तरीके से आपको सोचना है न्यू विजन का है नए तरीके से आप सोचें समझें और आपके अंदर creativity बहुत जादा है ठीक है silence आप शान्त हो समझ में भाई है conscious mind सब conscious mind आपका दोनों work कर रहा है मितन रसी आप जो चाहा रहे हो ना करियर के लिए दन आप वह काम करना शुरू करें नए तरीके से क्योंकि आप कर और आना स्ट्रॉंग हो रही है और अब आप जो भी चाहरें न्यू विजन आया है नए तरीके से आप सोचें समझें और फिर वक करें दैन 2022 में करियर को लेके मैं जरूर कहूंगे कि चांस कि और आपके अंदर कर है कि आप जिस ची को विजुलाइज करना शूरू करोगे पॉस् summati कि यह चाहिए वह वह लाव लाइफ के लिए हो कर लाभ लाइफ के लिए बोत कि रेंखेंगे कि आपके अर्ध की प्रहिए है हमको और यह डोभिज्स कर रहें टो भी है प्रीप कर दिया था आफ्टर जेंडर लीडिंग में करूंगी वन वीक मुझे टाइम मिला था तुसले मैं कर दे रही हूं अभी बिल्कुल चांसे बहुत जादा है करियर में आप लोग जहां चाहरे हो बिल्कुल हैपी होने वाले हो अभी तक आपको नहीं मिल रहा था ऐसा लग रहा ह हो या प्रॉब्लम में कहीं न कहीं कुछ था ऐसा जो चाहते थे वहीं नहीं मिल रहा है तो आप चांसे बहुत जादा है अप फिर से आप उस चीज को नहीं तरीके से करें डिसिजन नहीं ले पा रहे थे तो यह जान लें कि टफ टाइम पास्ट में जो देखा है 2022 में अभ लाइब में हो इसे भी है अगर बोलूंगी अगर बहुत नहीं समझ में आ रहा है यह अप नहीं शुरूबात आप जब करेंगे तब आप लिए लाइफ में खुशिय आ जाएगे कि कि जिफमेंट कारभ आया है , इसलिए मैं मैं और मैजिशन कार आया यह आप वेज्वेज्वाला मैं आपुछी स्टेभलिटी अपिर दॉप Kur भी करोगे महनत बहुत नहीं कैसे हैं जैसे हिए ऽुछी लोड़ बैटगो करते हो रिधरने ते छो बै dzieciabaş vais कि नाइट आफ कॉप्स आया है तो यसा लग रहा है जैसे आप हो वैसा ही आपको इनसान मेलेगा ठीक है अभी और भी कार्ट से यह सारी की चीजे मैं बहता रही हूं कि जो कार्ट साहे हैं एक मैरेड लाइफ में अगर कहीं कुछ ऐसा था तो मैं उनको विसेज कर बोलूगी कि मैनिफेस्टेशन अगर आप कर रहे हैं एक हैपी फैमिली आपकी बनने वाली है बिल्कुल अप टफ टाइम से बाहर आ रहे हो अगर लड़ाई जगड़ा हो रहा था यह अके लिए आप हैंडल कर रहे थे आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा था क्या डिसीजन लो नहीं क्या नहीं देन मैनिफेस्ट जरूर करें वो वक कर रहें नमबर बोल के करना है और मैरेड लाइफ आपकी ठीक हो जाएगे हैं अभी अटके पड़े हैं करियर में भी आपके पड़े हैं कुछ समझ में नहीं आ रहा है यह और बहुत कोई ऐसे हैं जो लाइफ में बैलन्स क पर करते हो हर चीज को हैंडल करना आपको यह फील होता है कि कब मेरा यह समय बीतेगा कब यह टफ टाइम बीतेगा तो यह मैं कह दूं का आफटर जून आपके लाइफ में बहुत बड़ा चेंज़ेस होगा ठीक है लेकिन इस चीज को चेंज करने के लिए आपको भी लाइफ में वही चीज आपको मेलेगा ठीक है लव लाइफ कर मैंने स्पेशली बोल दिया कि मैनिफेस्टेशन करें अन्मैरिट है ज्यादा नहीं करना है और वह भी तब कि जब मैं मेरे तरीके से अगर आप मैं कर रहे है तो मौसलिकत हो जा रहा है फिर भी अगर नहीं हो है अगता है अनमैरिट को मैं जरुब और नहीं हो रहे है तो मैं मैने लगा एजरू होता है जरूर होता है सपक्रमव अब आप तयार हो इनकेस आपके पार्टनर आते हैं क्या आप फॉर्गिव कर पाओगे वेट तो बहुत दिन से कर रहे हुआ ठीक है और लेट गो करने के लिए भी कहा जा रहा है इसलिए मैं कहा रहा है अपने इंटुसंस पे ध्यान दें अगर लेट गो कर सकते हैं अपके पुर आपको दिखेंगा नहीं अगर आप पुराने रिस्ते में बंदे रहे होगे आ जाए आजाये और जो चाहरे वो नहीं मिल रहा है और उसे अच्छा बैटर आपको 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 अप्शंस देंगे तो जब तक आप लेट को नहीं करने का दिमाग में लाओगे तो आ कर दो तो यह मैं कहा दूं कि आपके गॉड आपको ब्लेसिंग्स दे रहे हैं आपने रखा हुआ है बहुत कोई तो मुझे ऐसा लग रहे है बहुत कोई ट्रांसफर भी होने वाला है कहीं न कहीं सिफ्ट करने वाले हो आप लोग जहां हो साइध हो सकता है घर चेंज करो या एक जगह से दूसरे जगह कहीं जाओ ऐसा दिख रहे है कार्ट के ठ्रू मुझे तो हो सकता है आप लोग कुछ न कुछ चेंज से होने वाले हैं मूविंग का काड आया है और आप लोग मूव करने वाले हो कहीं न कहीं चैयर रिस्ते से मूव करो गई या जॉब में कहीं है एक्जाम दे लिया दें चांसे बहुत जादा है आपको सोल साटिस्वक्शन मिलने वाला है जो आपका सोल परपस है न वो पूरा होने वाला है आपके लाइफ में ठीक है चैयर के लिए हो लव लाइफ के लिए हो इस्पेशली मैं कह रहे हूं और क्वीन ओफ पैंटकल्स तो यह मैं कहूंगे कि financially आप लोग स्ट्रॉंग हो जाओगे 2022 के end होते होते आपके लाइफ में जहां आप हो चहरिस्ते में यह लव लाइफ में करियर लाइफ में आप उससे प्रोग्रेस ही करोगे day by day आप प्रोग्रेस करोगे ठीक है tough time जो देखा उससे बाहर निकल के आ और रेस्ट मैंने निकाला रेस्ट 2022 में तो आपका लाइफ में बहुत कुछ चेंज हो का मनी प्रॉब्लम अगर कहीं कुछ थी तो वह भी चेंज हो रहा है आपके लाइफ में बैलन्स आरा क्योंकि इसलिए कि अपना नहीं तरीके से आप देगा न्यू विजन बिलकुल ज यह आपको मैंने बताया है करना अपने होता है और जब आप करेंगे तभी तो खुशियां आएंगी अटके पड़े हो समझ में नहीं आ रहा है अभी तक आपके पड़े हो रिस्ते में भी करियर में भी और कहीं ना कहीं ऐसा कुछ तो है ठीक है लेकिन बैलन्स में आपकी क्राइफ आने वाले टाइम में हो रही है और डिसेजन जरूर ले लें और जो डिसेजन आप लेंगे उसमें स्टैबलिटी अपकी रहेगी ठीक है ऐसा दिख रहा है कार्ट के तू इसलिए पॉस्टिव रहें आपके 2022 जितने बिरस्ट हैं आपका डेस बचा है मंथ बचा ह क्यों होप का है होप तो आप रखे हुए और रखना भी है और इस वज़े से आपका पूरा भी होगा ठीक है अब चले देखते हैं जिन्हों ने मुझे दिया था उनका मैं निकालूंगी 14 जून 2001 अमिशा काल रहा है और भाश्वर शर्मा मैरेज के लिए आप लोग देख रहे हो एक दूसरे के साथ के मैरेज अमिशा जी दी है कि मैरेज होगी नहीं होगी उनकी मदर इसूज है कुछ तो मुझे लग रहा है साइद कास्ट रिलिजन से भी हो सकता है हो चले जी कि अब समय आतरों जो reacts के अब पहुत सोच रहेते की क्या होगा क्या नहीं मुझे लग रहाया है कि रिष्टा में मैं बताए दो कि आपको ज़स्मेंट मिल जाए आपके तरफ ही कार्ड आए कुछ ना कुछ डैविल नाजी तो थी आपकी इस वज़ए से हुआ है अब आप सुने मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक रखा हुआ है लिंक दिया है उसमें एक नंबर बोल के करना है आप व हो जाएगा क्यों आया है तो यह चांसे बहुत जादा है कि ठीक हो सकते हैं आप करिष्टा जो मादर इसूज है वो दीरे दीरे डिसॉल्व हो जाएगा ठीक है जब आप मैनिफेस्ट करोगे आप जब वह नंबर बोलके आपको सेंटेंस बोलना है पॉजिटिव सेंटेंस की ठीक है और इसलिए मैं कहा रहे ह HAR जाए चाहिए की बिलकुल आपको करना है और हो जाएगा ठीक है और फॉस्ट कर डिया है यह है इसका तो आप बिल्कुल लो जाएगा और इन ते नियर फ्योटे और चुबत आप मैनिफेस्ट करना शुरू करना है हुज़ करेंगा इम करियर का भी बता दें और तब्यत भी ठीक नहीं रहती है ऐसा आपने दिया है चले देखते हैं कि और ऐसा है हर्षद जी आप मैनिफेस्टेशन कर रहे हैं बहुत अच्छी बात है अगर कर रहे हैं तो और अगर कर रहे हैं देन मेर्ण लाइव हो जाएगा ठीक है जहने देखतें करियर का क्या है नहीं है आयरक लाइव कर तो मैं जरूर क्का हो जाएगा ठीक है आप मैन-फैस्ट कर रहे है तो वह आज चारू आपक श्यक्रीट आसे में आपको lower consciousness ने मेरी पहल 밖에 है जाना शुरू हो जाएगा आप बिलीव रखके वो नंबर बोल के करें कि मेरे पार्टनर आ जाए मेरे पास और उससे बात करें फिर से रिस्ता सुधर जाएए सेंटेंस बोलने होते हैं वह आप बोलेंगे तो आपके सपने पूरे होंगे ठीक है एक नई शुरुवात होगी अब अब आप यहां तक सवाल है तो वह हो गया जो ओना था थोड़ा है अभी-वह लिखिन ठीक हो जाएगा थीक हो जाएगा एकिश्याए शुरू रास्ता खूल आप अपको कहीं नहीं किसी की हल्प कि लेने की जरूरत है उसके बाद चांसे थीक हो जाएगा अपको अफ जो बहुत जाने को जाने अचनक से नहीं हो जाएगा जब मेनिफ़स्ट करेंगे उसके पहले मैसेज आने लगेंगे आपको कॉल मैसे कुछ ना कुछ जाएगा डिकावरी आ होगी और जो भी सिच्वेशन है आपकी उसे बेटर होने वाली है और लव लाइफ के लिए तो मैं जरूर कहूंगे कि आपके लाइफ में खुशियां हैं ठीक है कि रोमेंस का भी काड आया है और करियर के लिए मैं कहूंगे कि किसी ना किसी का आपको help लेनी की जरुवत है आप डर रहे हो परिशान भी हो तो थोड़ा सो आपको टाइम लगे जनुट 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 नहीं मिल रहे हैं इस्टाडी मैरेज कर्या सब टीस का आपने पूछा है चले देखते हैं क्या रहा है कार्ट सके ठू आपको अ कि marriage आपका next year से है ठीक है डेट बशस्य में बता रही हूं और अच्छे रिष्टे जहां तक का सवाल है बहुत next year आपकी marriage होगी यह confirmation है roughly बहुत ज़ादा ही chances हैं next year तो होने के और अच्छे रिष्टए जो नहीं मिल रहे हैं इसले नहीं मिल रहे हैं कि आपको इस साधी होगी नहीं और लास्ट अभी कुछ समय यानि आफ्टर ठी मांथל अभी से Danos after 3 months chances हैं कि आपको जो रिष्टा मिलेगा उसके बाद आप next year marriage करना ठीक है और marriage रिस्ते इसले कहते हैं ना कि संजोग की बात से हैं योग जो कहते हैं इसले नहीं मिल रहा है क्योंकि अभी आपको इस तल मैरेज होगी यह नहीं कि नेक्स्ट यर मेरेज होगी और वो जो मेरेज होगी आप बहुत खुश रहेंगे वहां पर ठीक है इसलिए परिशान नहीं होना है आपको और बहुत अच्छे यानि कि प्यारा रिस्ते में रहोगे बहुत इंजॉय भी करोगे अपने लाइफ में और करियर को लेकर जहां तक चांसेस है थोड़ा बहुत अभी घड़वड़ी है अपके करियर में तो थोड़ा टाइम लगेगा करियर में अभी आपको मेहनत करें चांसेस हो जाएंगे हो सकते अक्टूबर नवंबर में हो जाए अगर आप कहीं चाह रहे हो देन ठीक है और इसके जहां तक बारे म है और उसके लिए मैं एंजल भी कह रहे हैं कि थोड़ा सा रुपना है सिचेशन आपकी थोड़ा थोड़ी देर में कुछ समय में इंप्रूव करेगी पॉजिटिव रहना है आपको अपने इंडूशन पर ध्यान देना है और समय अभी आ ठीक है जो मैंने बताए कि नेक्स सब्सक्राइब करें तोड़ी प्रॉब्लम है और हो सकता है अक्टूबर नमबर तक में आपका हो जाएगा ठीक है आपकी लाइफ में इंजॉइमेंट है जैसा प्रिस्ता चाहरे हो न वैसा ही मिलेगा लेकिन थोड़ा टाइम लगे आफ्टरी मांस ठीक है और करियर भी आ हो गया होगा आपका चलिए अब देखते हैं महीन है पार्टनर लिब रहा है और आप जैमनी हो चलिए देखते हैं क्या है महीन जी आपको पॉजिटिव रहें और मुझे लग रहा है मैंने आपके पहले भी रिडिंग किया आप मैनिफेस्टेशन करते रहें और ऐसा नहीं कि मैंने बोल दिया तो करना है आप अपना अपने गौड पर बिलीव रखके आपकाम उस चीज़ को करें नंबर बोल के जरूर होगा उनके पास मैसेज जा रहा है अब आपके गौड ना उनको देंडिकेट आप जो आएंगे ना लौट के ता बिलीव नहीं कर पाऊगे कि ऐसा कैसे हो गया ठीक है बिल्कुल कार्ट से आए हैं यह कभी कार्ड आया है और यह अब आपके उपर डिपैंड कर रहा है चिंत इत आपके ठीक है इसलिए परिशान नहीं होना है महीं जी और बिल्कुल है फैमिली बनेगी बनेगी ऐसा है ठीक है आप मैनिफेस्ट कर रहे हो यह मुझे मालूम है और वह कर रहा है अब कुछ समय में इसी साल हो जाएगा आपका सब चीज़ देखना इस साल अपके एंड होत आप साथ में रहने भी लगोगे सब्सक्राइब करते हैं इस जो आप चार वही चीज़ होने वाद ठीक है महीं जी कि बहुत पॉजटिव कार्ट साइब देखतें कौन है 27 में है जैमनी है और पार्टनर स्कॉर्पियो है 19 नॉवेंबर है और चले देखतें क्या है नहीं है मैरेज होगी अपने दिया है टू मांथ से नो कॉंटक्ट में है आपका चले देखते हैं नाइन एट ऐसा है आपका नंबर मैच नहीं कर रहा है ठीक है और चांसे बहुत कम हैं मैरेज के नो कॉंटक्ट में भी हैं यह कार्ट भी आ गया है मेरे विचार में आप मूव ओन कर जाएं फिर मैं थोड़े और कार्ट देखना चाहते हूं आप अपना अगर मैनिफेस्ट करेंगे जैसे मैंने बताया है ठीक है और थोड़े लेके बहुत टाइम लगेगा अगर आप उ तब चांसे से वह भी बहुत लंबा टाइम लगेगा ठीक है यानिकी टैन मन्स लग सकता है पेसंस है कि इसलिए मैं मेजर कार्ट भी निकाल रहे हैं आपके तो मैनिफेस्टेशन डेक में भी है दो मैजिशन के भी काड़ा है ओमाइग आप चाहरे हो ना कॉंटक्ट में आ गुम रहा है पकी तरफ और अगर आप चाहा रहे हो कि onda करना पड़ेगा और जैसे वह रैंघक हो रहीत को आपको आफ्ट करना पड़ेगा यह भी करना तरहां नहीं है टाइम लगेगा हो सकतार टैन मन्स लग जौया आपको रिस्ते को सुधारने में भी इसले पेसंस रखेंगे दन चांसे और गॉड भी कह रहे हैं कि एक्षन में आ जाएं और अप लेट गो कर सकते हैं उस चीज़ को भूल सकते हैं फिर उनको रिस्ते में रख सकते हैं दन तो ठीक है और नहीं अगर पेसंस नहीं है या हैं आफ्टर मैरेज इसलिए फिर भी आपके एक्षा है देन आप मैनिफेस्ट करेंगे फिर मैं कहने कि लंबे टाइम लगेगा टैन मंस लग सकते हैं यह आपके उपर डिपेंड करते हैं आपको क्या करने मैंने बताया है इस इस इन आपका है पसंद आता लाइक से सब्सक